नमो नारायन मित्रों आज के वेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि टी नाम बालों का साल 2021 का शमय कैसा बीतेगा अगर आप यह जानना चाहते हैं तो इस वेडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा इस वेडियो के अंत में आपके आने वाले शमय का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्रेब कर दें इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेब कमेंट कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का पड़ियास करें मित्रों आने वाले शमय के दौरान अगर आपके करियर की बात करें तो करियर के दृष्टी कौन से साल 2021 का शमय बहुत ज्यादा बिहतर और शांदार होगा आने वाले शमय के दौरान आपके करियर के छित्र में आपको सफलता बहुत ज्यादा मिलेगा साल 2021 में आपके पद में उन्नती होगा आपके सेलरी में बढ़ोतरी होगा लेकिन इसके अलाबा आने वाले समय के दौरान आपके करियर के छित्र में आपके सहकर्मी आपके कर्मचाडियों के साथ थे आपका बिबाद होगा छोटी मोटी बात को लेकर आपके सहकर्मियों के साथ थे आपका नोक जोक होगा लेकिन आने वाले समय के दौरान आपको ऐसे किसी भी बिबाद से ऐसे किसी भी जगरा से खुद को दूर करना होगा क्योंकि आपके आने वाले समय के लिए यह बहुत ही जियादा आबश्यक है मित्रों आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक बेपाड़ी हैं कारोबाड़ी हैं तो आने वाले समय के दौरान आपके बेपार के छित्र में आपके कारोबार के छित्र में आपका समय चुनावती पुर्ण रहने वाला है शाल 2021 में आपके बेपार के छित्र में आपको कोई बड़ी हानी होगी इसलिए आने वाले समय के दौरान धन संपती के मामलों में आपको शाबधानी बहुत जियादा बरतना होगा मित्रों आने वाले समय के दोरान पैसे कमाने में आपको जयादा पड़ेशानी तो नहीं होगी लेकिन पैसे कमाने के बाद उस पैसे को बचाने में आपको पड़ेशानी का सामना करना पड़ेगा तो आने वाले समय के दोरान आप अपने फिजूल खर्ची पे अपने फालतू के खर्चों पे ध्यान दे जितना जयादा हो सके आप पैसे को बचाने का प्रियास करें क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं पैसे बचाने का प्रियास अगर आप नहीं करते हैं तो आने वाले समय के दोरान धन सम्पती के मामलों में पड़ेशानी का सामना आपको बहुत जयादा करना होगा मित्रों आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक छात्र हैं बिद्यार्थी हैं तो आने वाले समय के दोरान पढ़ाई लिखाई के छित्र में आपका समय सामानी रहेगा न जयादा बहतर न जयादा खराब मित्रों साल 2021 में अपने सिक्छा के छित्र में आप जितना जयादा परिस्रम करेंगे जितना जयादा मिहनत करेंगे आपके सिक्छा के छित्र में आपका समय आपका साथ उतना जयादा देगा क्योंकि साल 2021 में आपको जो भी परिनाम मिलेगा वो भगबान सनी देब आपके मिहनत के अनुसार ही देंगे अगर आप मिहनत करते हैं तो भगबान सनी देब आपको फल बहुत जियादा देंगे लेकिन अगर आप मिहनत नहीं करते हैं पढ़ाई लिखाई के छित्र में अगर आप लापड़वाही करते हैं तो भगबान सनी देब आपका साथ नहीं देंगे मित्रों साल 2021 में आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक घर से बाहर जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं तो इस काम के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत जयादा बिहतर और सांदार है आप में से जो भी दर्सक साल 2021 में प्रतियोगी परिक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो आने वाले शमय के दौरान आपको मेहनत बहुत जयादा करना होगा लेकिन संभाबना है कि आपके बिरोधी आपके पढ़ाई लिखाई में आपके ध्यान को भटकाने का प्रियास करेंगे लेकिन ऐसा कुछ करने से आपको बचना होगा इसलिए आने वाले शमय के दौरान आप इन बेकार की बातों को त्याग करें शाबधानी और एकागरता के साथ पढ़ाई लिखाई पर ध्यान दें मित्रों ग्रह की गोचडिये इस्थिती के कारण शाल दो हज्यार एकीस में आपका पाड़िवाडिक जीबन बहुत जयादा बिहतर होगा क्योंकि आने वाले शमय के दौरान गुरू बिरस्पती की दृष्टी आपके रासी के उपर बहुत जयादा सकारात्मक प्रभाब डालेगी और इस सकारात्मक प्रभाब के कारण आपका पाड़िवाडिक जीबन बहुत जयादा बेहतर होगा आने वाले शमय से पहले अगर आपके माता पिता बीमार थे आपके माता पिता को कोई भी पड़ेशानी था कोई भी समस्या था तो साल 2021 में अगर आप उस पड़ेशानी को खत्म करने का प्रयास करते हैं तो भगबान सनी देब के कारण उस पड़ेशानी को उस समस्या को आप खत्म कर पाएंगे और आपका पाड़िवाडिक जीबन बहुत जयादा बहतर होगा मित्रों आने वाले शमय के दौरान आपके घर पड़िवाड में कोई मांगलिक कारज होगा उस मांगलिक कारण आपके घर के लोगों के बीच संबंध बहुत जयादा मजबूत होगा शाल 2021 में आपके घर पड़िवाड के सब ही लोग अगर मिल जुलकर रहने का प्रियास करते हैं तो यह आपके आने वाले शमय के लिए बहुत ही जयादा बहुतर और सांदार होगा मित्रों आने वाले शमय के दौरान अगर आपके दामपत्ते जीवन की बात करें तो दामपत्ते जीवन के दृष्टी कौन से आपका शमय सामान से बहुत जयादा नीचे है दोस्तों साल 2021 में आपके दामपत्ते जीवन में पड़ेशानी का सामना आपको बहुत जियादा करना होगा आने वाले समय के दौरान छोटी मोटी बातों को लेकर आपके जीवन साथी के साथ थे आपका नोक जोक होगा आपका बहस होगा लेकिन आने वाले समय के दौरान इन चीजों को आपको छोरना होगा इन चीजों को आपको त्याग न होगा मित्रों आने वाले समय के दौरान आपके माता पिता आपके भाई बहन यणी की आपके घरबालों के कारण भी आपके दामपत्ती जीबन में पड़ेशानी का सामना आपको करना पड़ेगा मित्रों आने वाले शमय के दौरान संभाबना है कि किसी बड़ी गलत फेहमी के कारण आप दोनों के संबंध में बहुत बड़ा जगरा उत्पन्न होगा लेकिन साल 2021 में आपके दामपत्ती जीवन में अगर कोई भी पड़ेशानी कोई भी समस्या हो तो उस पड़ेशानी को खत्म करने का प्रयास आपको खुद से करना होगा क्योंकि साल 2021 में अगर आपके दामपत्ती जीवन में कोई भी बाहरी इंसान इंटर फेयर करता है दखल अंदाजी करता है तो यह आपके आने वाले शमय के लिए बहुत जियादा खतरनाक होगा तो इन छोटी मोटी बातों पर आपको ध्यान देना होगा दोस्तों साल 2021 में अपने समय को बिहतर और सांदार बनाने के लिए आपको करना क्या है कि सनी बार के दिन सरसो के तेल में खुद की परतिमा को देखकर छाया दान करना है अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला शमय बहुत जियादा बिहतर और सांदार होगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें शाथ में चैनल को सब्सक्रेब कर दें इस वीडियो के नीचे जै बजरंग बली कमेंट कर दें इस वीडियो को आप हड़ जगह सियर कर दें ताकि बाकी लोग भी इस वीडियो को देखें और अपने आने वाले शमय को बिहतर और सां बना सकें धन्यवाद